शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले राज़ में कानून वियवस्ता को मजबूत करने के लिए ठाकरे सरकार ने दस हजार कॉंस्टेबल की भरती का फैसला लिया है उपमुख्य मंतरी अजीत पवार ने यह घोशना की है कि उन्होंने कहा कि इस नियोक्ति से जहां पुलीस बल पर बोश कम होगा वही शहरी और ग्रामिन युवाव को नोकरी का लाब मिलेगा अजीत पवार की अधिक्षता में हुई महत्वपूर्ण पैठक में गुरह मंतरी अनिल देश मुख गुरुह विभाग के अधिकारी मौजोद थे गुरुह विभाग ने 8000 पदों को भरने का प्रस्ताव दिया था हाला कि उपर मुख्यमंतरी ने 92,000 पदों को जोडने और कुल 10,000 पुलीस कर्मियों के भरति करने और भरति प्रक्रिया को अगले एक साल के भीतर पूरा करने के निर्देश दिये है कोरोना संकत देखते हुए किसी विभाधा के बिना भरति प्रक्रिया को सफलता पूर्व कैसे पूरा के आ जा सकता है इस पर ततकाल विचार करते हुए एक व्यापक प्रस्ताव को कैबिनेट के बैठक में पेश किया जाएगा कि महरास्ट मदे काईदा सुवेस्ता व्यास्ती तराने साथी आणि जा पद्दकीन अमत्या पूरीसान वर्दों मुठा तान पड़तो तो तान कमी करने साथी दाहा अजार पूरीसान की भरती महरास्ट मदे होना रहे ते अमदे ग्रामिन भागा तिल आनी शहरी भागा तिल आमत्या तुरुगनना या पुलीज भर्थि मदे तन्ना अतिशे तंगली संडी तैनित्यनों पुलब दोना रहे इन बीसेन नियूस के लिए अभिशेक मांसी के रिपोर्ट